Hi guys, welcome back to mood and food. और आज हम आपके लिए लेके आए हैं sooji और पालक से बना हुआ बिल्कुल नए तरीके का नाश्ता। इसे आप sooji और पालक का रोल भी कह सकते हो या फिर सूजी से बना हुआ khandvi भी कह सकते हो। ये बहुत ही हेल्दी है, मात्र एक चम्मच तेल में ये बनके तैयार हो जाता है। इसे आप 15 से 20 मिनट में बना के रेडी कर सकते हो। इसे आप सुबह या शाम के नाश्ते में भी खा सकते हो। ये काफ़ी हैवी होता है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसमें पड़ी सारे Ingredeints की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ पे हमने सबसे पहले एक मिक्सिंग जार लिया है और उसमें हमने डाला है 20 से 25 पत्ते पालक के। यहाँ पे हमने पालक को धो के ले लिया है, उसे धो के उसका पानी हमने झाड़ दिया है। फिर हमने इसकी डंठल को तोड़ दिया है। पालक के पत्तों के साथ हम इसमें डालेंगे एक इंच कटा हुआ अदरक और दो हरी मिर्च। इसके साथ हम डाल देंगे 10 से 12 कड़ी पत्ते। अगर आप चाहें तो कड़ी पत्ता स्किप भी कर सकते हैं, पर कड़ी पत्ता डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। ये सारी चीज़ों के साथ हम इसमें डालेंगे ये आधा कप दही। यहाँ पे आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए, उसी के हिसाब से आप सारी मात्रा नाप लीजिए। फिर हम इसका ढक्कन लगा के इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। और ये देखिए हमने इसका एक बारीक सा पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। जितनी मात्रा हमें दही की लेनी है उतना ही हम सूजी लेंगे। यहाँ पे हमने फाइन वाला सूजी लिया है। अगर आपके पास ना हो तो आप उसे एक बार ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लीजिए, फिर इस्तेमाल करिए। फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच गेहूं का आटा। आटा यहाँ पे इस पेस्ट को बाइंडिंग देगा। और साथ में हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच या फिर अपने स्वाद अनुसार नमक। और फिर हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। जितना हम सूजी ले रहे हैं उतनी ही हम दही लेंगे, उतना ही हम पानी लेंगे। इसे डाल के फिर हम इसका ढक्कन लगा के इसका एक महीन पेस्ट तैयार कर लेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं इसका पेस्ट कितना ही सुंदर तैयार हुआ है। इसमें कितना अच्छा सा पालक का हरा कलर आया हुआ है। अब हम इस पेस्ट को बड़ी छन्नी से छान लेंगे, जिससे इसमें जो लम्स रहेगा, जो रेशे रहेंगे पालक के, वो निकल जाएंगे और ये इसका पेस्ट बिल्कुल महीन हो जाएगा। इसे हम बड़ी छन्नी से ही छानेंगे। अगर आप इसे छोटी छन्नी से छानेंगे तो ये नहीं छनेगा। हमने आधा कप पानी पहले डाला था, अब हम दो बड़े चम्मच पानी मिक्सिंग जार में डाल के वो पानी भी हिला के इसमें वापस ले लेंगे, जिससे मिक्सिंग जार में जितना भी पेस्ट लगा होगा वो भी इसमें आ जाएगा। और अब हम इसे छान लेंगे। और ये देखिए हमने इसे अच्छे से छान लिया। इसे छानने के बाद इसका पेस्ट एकदम रेडी है। बस हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे, जिससे सूजी थोड़ा सा फूल जाए और सॉफ्ट हो जाए।
दस मिनट हो चुके हैं। अब हम एक प्लेट लेंगे। प्लेट आप किसी भी साइज़ का ले सकते हो। यहाँ पे हमने मीडियम साइज़ का प्लेट लिया है। प्लेट को हम अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे। मुश्किल से आधा चम्मच तेल लगेगा, इतना ही में हम इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और फिर हम एक कढ़ाई में पानी चढ़ाएंगे। पानी यहाँ पे हमने दो कप लिया है। दो कप पानी को हम उबलने के लिए ढक के रख देंगे। जब तक पानी उबल रहा है हम अपने प्लेट में मिक्सचर पोर कर लेते हैं। पोर करने से पहले मिक्सचर हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ हरी धनिया और एक छोटा चम्मच chilli flakes डाल के इस पेस्ट में उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो chilli flakes अवॉइड भी कर सकते हैं, बस ये देखने में थोड़ा सुंदर लगेगा इसलिए हमने यहाँ पे chilli flakes का इस्तेमाल किया है। अब हम इस मिक्सचर को जो हमने ग्रीस करके थाली रखी थी उसमें डाल देंगे। यहाँ पे हमने इस थाली में तीन कलछी मिक्सचर डाला है। अगर आप इससे छोटी थाली इस्तेमाल कर रहे हो तो दो कलछी मिक्सचर सफिशेंट होगा। आप अपनी थाली के अकॉर्डिंग मिक्सचर इसमें पोर करिए। मिक्सचर बहुत ज़्यादा नहीं डालिए, बहुत मोटा हमें इसे नहीं बनाना, एक पतला सा परत बनाना है। बस इतना ही मिक्सचर आप अंदाजे से डालिए। फिर हम इस थाली को कढ़ाई में, जिसमें हमने अभी पानी उबलने के लिए रखा था, उसमें एक स्टैंड लगा के या फिर कोई कटोरी या ढक्कन को पलट के रख के उसके ऊपर अपने मिक्सचर वाले प्लेट को रख देंगे और फिर हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे कम से कम सात से आठ मिनट तक धीमी आंच में पकने देंगे। आठ मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे खोल के चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में जब हमने पेस्ट डाला था तो उसका कलर डार्क था, अभी ये काफ़ी ब्राउन सा हो गया है, मतलब ये अच्छे से पक चुका है। इसे हम कढ़ाई में से निकाल के ठंडा होने के लिए बाहर रख देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसमें चाकू की मदद से कट लगा देंगे। यहाँ हमें इसे सीधा-सीधा पट्टियों की तरह कट करना है। कट करने के बाद हम इसकी एक लेयर आपको निकाल के दिखाते हैं। आप देखिए ये कितनी स्मूथली निकल गया है और ये बहुत एक साइड से बिल्कुल स्मूथ दिख रहा है जैसे khandvi में होता है। बस अब हम इसे रोल कर लेंगे और हो गई हमारी sooji और palak ki khandvi एकदम रेडी। बस ऐसे ही हम सारे स्ट्राइप्स को रोल कर लेंगे। अगर आपकी थाली बड़ी है, आपने बड़ी थाली में इसे डाला है और ये स्ट्राइप्स बहुत लंबी है, तो आप उसमें से बीच में चाकू से कट करके इसका हाफ में ही रोल कर सकते हो, जैसा वीडियो में देख रहे हैं बिल्कुल वैसा ही। सारे रोल्स को हमने ऐसे ही तैयार कर लिया है। अब आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, ये ऐसे भी खाने में बहुत अच्छा लगेगा। और अगर चाहें तो इसके ऊपर एक tadka पोर कर सकते हैं। Tadka बनाने के लिए हम एक tadka पैन में एक चम्मच घी या तेल गरम कर लेंगे। फिर हम उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और साथ में हम डालेंगे आधा चम्मच राई का दाना। दोनों को हम अच्छे से तड़क जाने देंगे और उसमें हम डालेंगे आठ से दस कड़ी पत्ते। आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्च को भी स्लेट करके डाल सकते हैं। इसे थोड़ा सा पकाने के बाद हम इसे गैस से हटा देंगे और जो हमने khandvi का रोल तैयार करके रखा था उसके ऊपर पोर कर देंगे। आप चाहें इसके ऊपर ताज़ा नारियल किस करके भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। ये बगैर किसी चटनी के, बगैर किसी सॉस के बहुत टेस्टी लगता है खाने में। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत ही हेल्दी है, साथ में ये उतनी ही टेस्टी है। और अगर आपको मेरी ये टेस्टी और हेल्दी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.